नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम itihas ke panne. सब संविधान की कसम खाते हैं, चाहे वे उसके मूल चरित्र को माने या ना माने। काफी समय से हिंदुस्तान के नेताओं ने संविधान को फंडामेंटली अमेंड करने की कोशिश की है। हाल के वर्षों में विशेष रूप से 2014 के बाद इस प्रयास में चिंताजनक वृद्धि हुई है। ये साल 2023 केशवानंद भारती केस में सुप्रीम कोर्ट के एक बेहद महत्वपूर्ण फैसले की 50वीं वर्षगांठ भी है। हाफ अ सेंचुरी पहले सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था, संसद संविधान में संशोधन कर सकती है, परंतु उसके बुनियादी ढांचे या यूँ समझिए बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं परिवर्तित कर सकती। उसके बाद से इस फैसले ने संविधान के फंडामेंटल वैल्यूज के लिए एक तरह से चौकीदार की भूमिका निभाई है। इस वर्ष के दौरान इस कार्यक्रम में हम इस निर्णय, इस वर्डिक्ट पर चर्चा करेंगे जो अप्रैल 1973 में दिया गया था। हम वास्तविक वर्षगांठ के करीब कानूनी आयाम पर व्याख्या और विश्लेषण तो करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम फैसले की कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी और राजनीतिक इम्प्लीकेशंस पर रोशनी डालेंगे। मेरे आज के मेहमान हैं तनवीर ऐजाज़ साहब, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी के रामजस कॉलेज में पॉलिटिकल साइंस के एसोसिएट प्रोफेसर हैं। तो तनवीर साहब, सबसे पहले तो हमारे इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत धन्यवाद।
शुक्रिया आपका भी।
केशवानंद भारती केस 1973 सबसे लंबे समय तक इसकी हियरिंग हुई। जो लीगल स्कॉलरशिप जो लॉ पढ़ते हैं वो कहते हैं कि लॉन्गेस्ट एवर केस, अड़सठ दिन तक केस चला। मैक्सिमम नंबर ऑफ दुनिया के अलग-अलग संविधानों को देखा गया। सबसे बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच सेवन सिक्स का स्प्लिट वर्डिक्ट मेजॉरिटी सेवन के फेवर में आया और फिर जाके ये हुआ सरकार पार्लियामेंट द्वारा संविधान का अमेंडमेंट तो कर सकती है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं परिवर्तित कर सकती है। तो जरा हम सबसे पहले बात करें, थोड़ा सा वो एक आयरॉनिक है कि मूल जो मामला था केशवानंद भारती केस, वो एसेंशियली राइट टू प्रॉपर्टी था। एक मठ का केरल में प्रॉपर्टी थी जिसको एक्वायर कर लिया था। उन्होंने कहा मेरे ये फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन है कि साहब मेरी ज़मीन जो है सरकार ने जब्त कर ली है। वहाँ से लेके एक तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल, मतलब हमारा संविधान का जो मैंने वर्ड इस्तेमाल किया कि चौकीदार, चौकीदार तो आजकल हमारे राजनीतिक फ्रेज में बिल्कुल एक जुमला बन गया है, लेकिन वाकई केशवानंद भारती केस का जो जजमेंट है उसने संविधान के मूल जो प्रिंसिपल्स हैं उसके लिए चौकीदारी की है। वो आज लगता है कि खतरे में, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम आपसे जानना चाहते हैं इस पूरे केस का, इस वर्डिक्ट का, इसके मायने, बेसिक स्ट्रक्चर का क्या मतलब है, आपसे सुनना चाहते हैं हम।
जी। हाँ, जैसा कि आपने कहा कि केशवानंदा भारती केस जो है 1973 में जो जजमेंट आया और ये गोलकनाथ केस को ओवर रूल किया।
जी, जजमेंट आया था, बिल्कुल।
और पर एक बात बहुत इम्पोर्टेंट है, गोलकनाथ केस जो 1967 में आया और
और गोलखनाथ केस भी एक तरह से शंकरी प्रसाद केस का रिव्यू करता है, तो एक तरह से सीक्वेंस ऑफ सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले को पुनर्जाके री रिविजिट करता है।
जी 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 जी। जी जी। सो गोलकनाथ केस और केशवानंदा भारती केस के बीच में ये चौबीसवां और पच्चीसवां जो संशोधन हुआ, हाँ, सो ये जो संशोधन जो है, हाँ।
इंदिरा गांधी की सरकार ने संशोधन लाई थी क्योंकि उनको लगता था पॉलिटिकली पॉलिटिकली उनको लगता था कि संविधान में अगर अमेंड हम नहीं कर पाए तो फिर हमारा औचित्य क्या, हमारी हमारी पावर कहाँ से आएगी,
जी जी। हाँ, तो आज जो बात की जा रही है, हाँ, कि पार्लियामेंट सॉवरन है और sovereign to the extent that it can do anything, कुछ भी कर सकता है।
कुछ भी कर सकते।
संविधान के कोई भी अनुच्छेद को वो बदल सकते हैं और यही नहीं, कोई भी अनुच्छेद बल्कि आर्टिकल 368 जिससे कि संशोधन किया जाता है, वो ये भी पार्लियामेंट अपने आप को ये चाहती है कि मैं इस तरह का सॉवरेन बॉडी बन जाऊं कि मैं उसको भी संशोधन कर दूं।
जी।
तो खतरे में बहुत सारे आर्टिकल्स हैं अगर संशोधन की बात की जाती है और एक तरह की राजनीति है जो ये चाहती है कि कुछ ऐसे अनुच्छेद हैं, कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं जिसमें बदलाव की जानी चाहिए, तभी जा करके हम एक नया भारत का
जी।
we would be we would be having a new India which would be different from old India, and old India is having one of the best constitution.
ji.
अब ये बताइए कि अगर हम न्यू इंडिया में जाना चाहते हैं तो क्या हम ओल्ड constitution जो हमारा बेसिक जो एक ऐसा constitution है जिसकी सराहना मुझे लगता है कि विश्व में हर लिबरल डेमोक्रेटिक कंट्री करती है, इसकी सराहना करती है।
जी। हर ले जी।
और इसमें इनफैक्ट बहुत सारे हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स भी बोले हैं कि ये constitution along with the basic structure doctrine जो है, ये constitution for generations to come, ये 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 वैसा है। तो इट्स एन ऑर्गेनिक, इसकी अपनी एक आइडेंटिटी है। जो ओल्ड आइडेंटिटी है वो आइडेंटिटी ये दिखाता है कि हम लोग किस प्रकार से पेनफुल ट्रांजिशन किए, आज़ादी से जो है आज़ादी मिली हमको, From a colonial country to an independent country.
जी।
So it was a painful transition.
ji.
Of course, there's a lot of violence and a lot of, uh, you know, problems were there, you know about it. Uh, कोई भी कॉलोनियल कंट्री अगर इंडिपेंडेंट होता है तो इसकी ट्रांजिशन बड़ा आराम नहीं होता है।
जी। और ख़ास तौर से हिंदुस्तान जैसा देश जिसकी समाज में भी बहुत जटिलताएँ थी।
जी जी। सो उस वजह से उस वजह से जब ये जब ये तो हमने जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली है जिसने जिसके पास कॉन्स्टिट्यूशनल पावर था संविधान बनाने का और संविधान में आ, क्या चीज़ रखनी है क्या चीज़ नहीं रखनी है ये constituent assembly having constituent power to define about the expressions of sovereignty तो उन्होंने बड़ा अच्छा सब कुछ बनाया और और ये जो constitution हमें मिला अब ये इसके कुछ पिलर्स हैं बहुत इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं।
hmm ji. जी।
अब आज जब ये बात हो रही है कि हम क्या बेसिक स्ट्रक्चर को माने या नहीं माने
हम इसके पहले एक पिलर्स पिलर्स के पहले मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ आपसे।
जी।
कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का ज़िक्र किया आपने। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने संविधान देश को दिया। 1950 में उसको एक्सेप्ट किया जाता है, अडॉप्ट किया जाता है। उसमें ये तय होता है कि ये संशोधन, ये जो संविधान है ये परमानेंट स्ट्रक्चर नहीं है, ये मतलब फाइनल प्रोडक्ट नहीं है, इस पर फुल स्टॉप नहीं लगी है, ये कंटिन्यूड सेंटेंस है। जब चाहे तब संसद को अगर लगे कि इसमें परिवर्तन होना चाहिए तो उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की गुंजाइश है, तो फिर झगड़ा कैसे?
देखिए, हर संविधान में, हर लिबरल डेमोक्रेटिक constitution में constitution के अंदर ही एक पार्ट होता है जिससे जिसके थ्रू आप constitution को अमेंड कर सकते हैं।
जी। जी।
अगर आपने ये पार्ट नहीं रखेंगे तो वो जो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह हम कई बार जो है constitution को देखने तो नए चुनौतियों को तो हमारे यहाँ जो आर्टिकल 368 में कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की जो प्रोविज़न है वो आप देखेंगे कि बहुत रिजिड भी नहीं है, बहुत फ्लेक्सिबल भी नहीं है, बहुत डिफ़िकल्ट भी नहीं है और बहुत इजी भी नहीं है।
नए चुनौतियों को कैसे फेस करें? हम्म। जी। जी।
ये है क्योंकि उसमें आप सिंपल मेजॉरिटी से अमेंड कर सकते हैं।
जी।
आपको अमेंडमेंट के लिए two third majority present and voting in in the house वो चाहिए होता है।
जी।
कुछ चीज़ को अमेंड करने के लिए आपको ratification by at least half of the states चाहिए।
जी।
तो ये जो एक प्रोविज़न दिया गया है बड़ा ही सोच समझकर और सारी वो जो इंडिपेंडेंस के समय जो जटिलताएँ थी उसको देख करके दिया गया है। और मुझे लगता है कि ये इन अमेंडमेंट क्या क्या अमेंडमेंट किस तरह से करनी चाहिए वो एक अलग विषय है, वो वो बाद में बातचीत पर पर अमेंडमेंट प्रोसीजर इसके अंदर है।
जी जी।
अब मैं ये कहता हूँ कि अमेंडमेंट
ये इस मेरे ख्याल से एक और चीज़ साथ में है कि उसमें जो आपने तीन तीन सौ अड़सठ आर्टिकल तीन सौ अड़सठ की बात की, साथ ही मेरे ख्याल से आर्टिकल तेरह की भी बात होती है कि जी आप सब कुछ परिवर्तित कर सकते हैं लेकिन आप फंडामेंटल राइट्स नहीं ले सकते, उसको डाइल्यूट नहीं कर सकते।
जी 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 <laughs> हाँ, आर्टिकल आर्टिकल थर्टीन हमारे constitution में है, वो ये बताता है लॉ के बारे में।
जी जी
हमारी constitution में दो पावर्स हैं, एक तो कॉन्स्टिट्यूएंट पावर जिसको बार बार मैं कह रहा हूँ, और उसकी जो लोकेशन है वो पार्लियामेंट दे दी गई है।
जी
कई देशों में जो है सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स होते हैं, तो पार्लियामेंट जो है उसके पास ये पावर है और कॉन्स्टिट्यूएंट पावर है। अब वो कौन से लॉ ला सकता है, कौन से लॉ रिपील कर सकता है, कौन से आर्टिकल्स को अमेंड कर सकता है, और अमेंड करने के बाद फिर वो within the ambit of article 13 वो लॉ हो जाता है।
जी
तो ये ये प्रोविजन है। हमारी जो लड़ाई हुई है इस पार्लियामेंट्री सॉवरेंटी और जुडिशियल सुप्रीमेसी और जुडिशियल ऑटोनॉमी आप कह सकते हैं, उसके बीच में ये जो टेंशन है वो वो टेंशन सॉवरेंटी किसके पास है इसको लोकेट करने की बात है।
जी
तो दो बातें मैं बस दो बातें यहाँ पे आती है।
हम्म
सॉवरेंटी लोगों के पास है, लोग जो हैं उस सॉवरेंटी से ही जो है constitution दिए हैं, उस सॉवरेंटी से ही सारे पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस की डिजाइन हुई है और उसी उसी के थ्रू।
जी। संस संसद को चुन जी। संसद इलेक्ट करते हैं।
बट जो जो लोगों की सॉवरेंटी है वो इकट्ठा होकर सिर्फ पार्लियामेंट में नहीं जाती है, लोगों की सॉवरेंटी जो है वो डिस्पर्स्ड हो जाती है और सारी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन में जाती है।
आपने बहुत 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 बड़ी बात कही।
पार्लियामेंट चाहती है कि सारी की सारी जो लोगों की सॉवरेंटी है उसका रखवाला मैं बन जाऊं और मैं उसको जैसे चाहूं वैसे अब्यूज करूं या यूज करूं।
मैं हूँ।
So usurpation of popular sovereignty in uh, uh, for the purpose of doing away with the constitution itself, which you want to modify. You see, amendment केशवानंद भारती में बहुत क्लियर था कि amendment does not mean abrogate, repeal, change or enact a new constitution.
जी। सब कुछ बदल दीजिए।
Amendment doesn't mean.
Ji.
Amendment means to modify. H R Khanna जो जज थे, जिनकी जजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट थी, उन्होंने एक छोटा सा लाइन कहा जो बड़े मायने रखते हैं। वो ये कहा कि uh, uh, कि we cannot destroy the thing that we want to modify.
Right. बहुत
This, this is, this is, this was his statement. So it's very, very useful.
मेरे ख्याल से आपने अभी थोड़ी देर पहले एक बहुत बड़ी बात कही कि संसद या जो लोग क्लेम करते हैं कि संसद के आवाज़ वो हैं, उनका राइट है to give voice to the sentiment of parliament.
चाहे आज के युग में हो, अभी हाल में भारत के उपराष्ट्रपति लगातार बोलते आए हैं कि कोर्ट के पास, सुप्रीम कोर्ट के पास कोई हक नहीं है पार्लियामेंट द्वारा कानून बनाए गए को इंटरप्रेट करें कि ये संवैधानिक है या गैर संवैधानिक है। ये उन्होंने एनजेएसी केस पे उठाया है और अभी हाल में प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स के कॉन्फ्रेंस में जो जयपुर में हुआ था, वहाँ उन्होंने तो स्पष्ट कर दिया कि केशवानंद भारती केस में जो जजमेंट था, बेसिक स्ट्रक्चर वो गलत था, क्योंकि अगर बेसिक स्ट्रक्चर को अमेंड नहीं कर सकती है संसद तो फिर डेमोक्रेसी कहाँ है हम? मतलब आप अगर चुने गए हैं तो आपके पास पूरा हक ये लोग मांगते, मांग करते हैं कि सब कुछ बदल दें जो जिसके आधार पे चुने गए हैं। मेरे ख्याल से यही जो मोटिवेशन आपने गोलकनाथ केस के बारे में बताया था, जो 1967 में जिसका जजमेंट आया था, तो 1967 से लेके 1973 के बीच में जो छः साल थे, ये वो पीरियड है जब इंदिरा गांधी अपने चरम की तरफ बढ़ रही थी in terms of absolute power. 1970 में मिड टर्म पोल इलेक्शन करा के वो बहुत ही पावरफुल लीडर बन के उभरी थी। तो लगभग इंदिरा गांधी की 1970 में जो सरकार चुनी गई थी उसकी अपने बारे में, अपने मैंडेट के बारे में सोच लगभग कंपेरेबल थी आज के भारत के सरकार के बारे में कि मैंडेट है तो मैं कुछ भी कर सकता हूं, लेकिन मैंडेट सिर्फ आपको नहीं है जो आपने बताया, मैंडेट जो है सुप्रीम कोर्ट को भी है, मैंडेट जो है एग्जीक्यूटिव के दूसरे उसमें भी, ऑफिसेज में भी है।
और इसलिए हाँ बिल्कुल, क्योंकि मैं ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि ये जितनी भी जो इंस्टीट्यूशंस है ये पब्लिक इंस्टीट्यूशंस है, और public institutions they work on behalf of people, that is their publicness.
जी। ji.
वो वो अपने लिए अगर काम करेगी सिर्फ या अपने पावर एग्रेंडाइजमेंट के लिए काम करेगी तो शायद वो पब्लिक इंस्टीट्यूशन नहीं रहेगी।
हम्म।
मेरा मानना है कि जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, ये सब जो है ये पब्लिक इंस्टीट्यूशन है और एक तरह का आर्किटेक्चरल डिज़ाइन है, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन है जो हम लोग डेमोक्रेसी में एक एनविजन किए थे कि हमारा देश जो है वो अच्छा हो जाएगा और एक तरीके से हम लोग प्रगति के राह पे जो है अग्रसर हो गए।
जी।
लेकिन आपकी आपने ये जो बात कही, जो इंदिरा गांधी वाली केस जो बात कही, तो उसमें दो इवेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
एक तो एक तो थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट है।
जी।
अब थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट में ये कह दिया गया कि जो है कोर्ट आ, बिल्कुल आ, को, कोई अपील नहीं हो सकती है कोर्ट में अगर कोई डिस्प्यूट इलेक्शन डिस्प्यूट है तो वो नहीं हो सकती है।
जी।
जबकि आर्टिकल्स में आर्टिकल 71 देख ले आप थ्री में उसमें लिखा हुआ है कि नहीं आप प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शंस में सुप्रीम कोर्ट कैन इंटरवीन।
राइट।
तो अब जब अब जब अब थर्टी नाइन्थ अमेंडमेंट में उनके डिस्प्यूट और जो केस है बिल्कुल अलग कर दिया गया, साइड में रख दिया गया, कोर्ट को कहा गया कि आप जो है इस इन केसेस को आप नहीं देख सकते, there is no appeal, there is nothing, there is no judicial review on this. तो अब जब जुडिशियल रिव्यू एक ऐसी चीज़ का है जो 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 एक इनवैलिड है, तो कोर्ट ने ये कहा, आपने आर्टिकल थर्टी थर्टीन की बात कही थी, कोर्ट ने ये कहा कि देखिए ये ये जो अमेंडमेंट है ये लॉ हम नहीं मान सकते क्योंकि ये एक जजमेंट है। So a legislative judgment cannot validate an invalid election. That was the statement of the court.
right.
आ, आ, जो आ, बड़ा फेमस है इंदिरा गांधी राजनारायण के केस में बड़ा फेमस है, उसमें यही बात कर बिल्कुल बिल्कुल तो उसमें यही बात कही गई थी कि जो है आप जिसकी वजह से बिल्कुल बिल्कुल तो तो मेरा आ, मैं ये मैं ये कह रहा हूँ कि आज जो एक तरीके से बेसिक स्ट्रक्चर पे सवाल उठाए जा रहे हैं ये अच्छी बात है और हम सबको बेसिक स्ट्रक्चर पे डिस्कशन करना चाहिए, डिबेट करना चाहिए जैसे आप कर रहे हैं, और बेसिक स्ट्रक्चर को समझने की ज़रूरत है कि ये ये कितना इम्पोर्टेंट है।
जी। जी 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 जी। जिसमें उनको अनसीट किया गया था इलाहाबाद हाई कोर्ट में जाके हाँ। जिसकी वजह से इमरजेंसी लगाई गई थी। जी।
हमसे बहुत सारे ऐसे कंट्रीज़ हैं जो हमारी बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन की काफ़ी प्रशंसा करते हैं और वो ये समझ नहीं पा रहे हैं।
जी।
कई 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 काफ़ी जो है इसमें जुरिस्प्रूडेंस इस इस प्रकार से है कि लोग इसको समझना चाह रहे हैं कि क्या इतनी complex society basic structure doctrine को जो है वो सस्टेन कर पाएगी। आ, तो ये एक प्रश्न है और इसलिए बार बार ये प्रहार हो रहा है बेसिक स्ट्रक्चर पे कि, और ये प्रहार जो है वो पार्लियामेंट की तरफ से आ रही है।
जी।
पार्लियामेंट आप जानते हैं पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है हमारा, तो गवर्नमेंट भी मोर और लेस जो है आप पार्लियामेंट के अंदर ही पाते हैं।
जी।
हाँ, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स वहाँ रहते हैं तो as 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 member of parliament. तो अब अगर आपकी मंशा है कि हम बेसिक स्ट्रक्चर हटा दें, अगर पार्लियामेंट ये कहती है कि हम बेसिक स्ट्रक्चर हम नहीं मानेंगे, तो फिर क्या करेंगे, फिर क्या लाएंगे?
हम्म।
फिर आप संविधान को किस प्रकार से देख रहे हैं? संविधान में दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो संविधान की ढांचा जो हमें बताती है वो ये है कि ये एक लोकतांत्रिक संविधान है, तो इसलिए हमें लोकतंत्र एट एनी कॉस्ट बचाना है।
जी। बिल्कुल।
दूसरा जो फंडामेंटल राइट्स है हमें मिले हुए हैं, हाँ, राइट टू religion, right to, तो उसकी उसकी वायलेशन आप उसकी वायलेशन तो नहीं हो सकती क्योंकि जुडिशियल रिव्यू है, लेकिन उसमें अमेंडमेंट आप उतना ही कर सकते हैं जितना के जो हमारे लोकतंत्र को सस्टेन कर सके।
उसकी वायलेशन नहीं हो सकती है। जी। जो हमारे जी।
सो, लोकतंत्र और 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 आपका फंडामेंटल राइट्स ये बड़ा ही इनएक्सट्रिकेबली लिंक्ड है। अगर आप लोग फंडामेंटल राइट्स वायलेट करेंगे, फ्रीडम हो गया, इक्वालिटी हो गया, जो दोनों कहा गया है बेसिक स्ट्रक्चर है, मिनर्वा मिल्स केस में कहा गया है, तो अगर आप ये ये सारे जो इसको अगर आप कहेंगे कि ये हटा दे या इस पे प्रहार करें तो एक तरह से लोकतंत्र पे प्रहार है।
जी जी। हम ज़रा समझने की कोशिश करते हैं बेसिक स्ट्रक्चर के बारे में।
जी जी
बेसिक स्ट्रक्चर कहीं लिखा नहीं है, ये है बेसिक स्ट्रक्चर। कहीं आपको constitution में या किसी सरकारी दस्तावेज में आपको एक तीन पेज का ऑफिशियल नोट नहीं मिलेगा जो गजेट में गजेट ऑफ इंडिया में छपा हो कि ये है हमारा बेसिक स्ट्रक्चर, एक नोशन है। तो उस नोशन में supremacy of constitution, rule of law, separation of power, parliament के अपने पावर हैं, जुडिशियरी के अपने पावर हैं, इस पे अभी प्रहार हो रहा है। 1970 से लेके 1973 के बीच में भी प्रहार हुआ था। 1970 नहीं मतलब 67 के बाद से लेके 73 में भी अटैक हुआ था।
जी।
जुडिशियल रिव्यू जिसको आज चैलेंज किया जा रहा है कि जुडिशियरी के पास वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ जी ने साफ कहा है जुडिशियरी का कोई पावर नहीं है उस कानून को स्क्रूटिनाइज करे जिसने सम, जिसने आ, आ, अगर संसद ने उसको पास किया है, क्योंकि संसद के पास जनता का मैंडेट है, आपके पास जनता का मैंडेट नहीं है। ये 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 आर्गुमेंट फेलेशियस है।
ये ये हाँ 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 हाँ।
Federalism, secularism, independence of judiciary, sovereign democratic and republican structures और एक हर व्यक्ति का अपनी स्वाधीनता, अपना फ्रीडम, ये सब चीजें मोटे तौर पे बेसिक स्ट्रक्चर के तौर पे हम समझते हैं। शायद ये भी कहा गया है कि बेसिक स्ट्रक्चर एक्सपैंडेबल है, ये भी शायद कहा गया। तो इस पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में हमको क्या लगता है कि केशवानंद भारती केस 50 साल पूरे हो रहे हैं, पूरे बेसिक स्ट्रक्चर पे आपने कहा कि डिबेट होनी चाहिए, तो डिबेट का डायरेक्शन क्या होना चाहिए?
देखिए, डिबेट का डायरेक्शन अगर हम टॉप डाउन जाते हैं तो सबसे पहले तो हमें ये तय करना पड़ेगा कि जो एक्सप्रेशन ऑफ सॉवरेंटी है उसको लेजिटिमेट कौन करेगा।
जी। जी।
सॉवरेन आप देखें तो पार्लियामेंट भी है,
जी,
क्या एग्जीक्यूटिव सॉवरेन नहीं है?
वो भी है।
क्या जुडिशरी सॉवरेन नहीं है? क्या स्टेट सॉवरेन नहीं है? सो सॉवरेन अगर अगर सॉवरेन की एक्सप्रेशन आती है तो उसको लेजिटिमेट, उसकी लेजिटिमेसी कौन देगा?
ठीक है? अब पार्लियामेंट ये कहती है कि उसकी लेजिटिमेसी लोग देते हैं।
जी।
अब आप बताइए कि 31 परसेंट लोग 40 परसेंट लोग 50, 70, 80, 80 परसेंट भी लोग अगर सॉवरेन के एक्सप्रेशन को लेजिटिमेसी दे दें अगर वो एक्सप्रेशन ये है कि हम constitution बदल देंगे हम constitution नहीं मानेंगे हम constitution को कहीं और रख देंगे हम एक नया constitution लाएँगे हम कुछ रिलीजियस बुक है जो हमारा वो वही अब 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 से नया constitution रहेगा।
जी।
तो अब बताइए कि ये जो ट्वेंटी परसेंट कह रहे नहीं है किसकी कैसे आप लेजिटिमेसी देंगे? हाँ? तो ये तो एक डिबेट बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो कौन से ऐसे कंडीशंस हैं जिसको तय करना ज़रूरी है कि उस और उसको कॉन्क्रेटाइज भी करना बहुत ज़रूरी है वो कंडीशंस को कि ये कंडीशंस जो है इसके ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको सिक्योर करना है और इस कंडीशंस ये इसके बियॉन्ड कुछ किया जा सकता है, लेकिन ये कंडीशंस को हम उसमें चेंज नहीं ला सकते हैं।
जी।
तो ये जो कंडीशंस जो सिक्योर करने की बात की जा रही है ये तो जुडिशरी करेगी।
जी। जी।
ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन किसके पास है टू इंटरप्रेट द लॉ?
जी।
ये लेजिस्लेचर के पास नहीं है, ये एग्जीक्यूटिव के पास नहीं है।
वो तो जुडिशरी वो तो जुडिशरी के पास है।
आप अपीलेट जुरिस्डिक्शन जो सुप्रीम कोर्ट की है आप उसको कहें कि हम नहीं मानेंगे।
तो तो उसका मतलब है तो हाँ।
तो डिबेट जो है, मैं एक छोटी सी और बात बता रहा हूँ कि जब ये बात हुई कि एक्सप्रेशन, बहुत डिबेट है इसमें कि सॉवरेन के एक्सप्रेशन की लेजिटिमेसी कौन देगा और कहाँ से आना चाहिए, तो अल्टीमेटली ये तय होता है कि जुडिशरी देगी, ठीक है, और कंडीशंस कहेगी।
जी।
और सज्जन सिंह केस, गोलक से <laughs> नाथ और पहले जाइए, और उसमें जो है जो माइनॉरिटी ओपिनियन था उसमें दो लोग थे, हिदायतुल्लाह थे, जस्टिस हिदायतुल्लाह और जस्टिस मुधोलकर।
जी। और पहले हाँ। जी।
इन दोनों ने ये बहुत क्लियर कहा उसमें कि देखिए सब तो ठीक है, शंकरी प्रसाद में तो चूंकि हम नया नया था 51, तो भाई पार्लियामेंट नया बना है, सुप्रीम होना चाहिए, पार्लियामेंट्री सॉवरेंटी है, पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी है।
जी। हाँ, बिल्कुल हाँ।
लेकिन जो माइनॉरिटी ओपिनियन है, पहली बार उसमें बेसिक फीचर को कहा गया कि बिना बेसिक फीचर के बड़ा मुश्किल है संविधान को आगे ले जाना, उसके उसी शेप में।
मतलब ये बेसिक फीचर हम एक तरह से ये कह सकते हैं कि अगर हम संविधान को एक ह्यूमन बॉडी के तौर पे देखें तो बेसिक फीचर को क्या हम कह सकते हैं ये हमारा मूल स्केलेटन है जिसके आधार पे पूरा शरीर टिका हुआ है। मतलब मैं एनालॉजी देने की बात कर रहा हूं।
बल्कि मैं तो मैं तो एनालॉजी अगर आप देंगे तो बेसिक स्ट्रक्चर तो मुझे तो उसका उसका हार्ट लगता है।
दिल उसका हार्ट लगता है।
इसलिए क्योंकि देखिए आर्टिकल 32, हाँ, और मैं भूल रहा हूँ 126 है शायद, हाँ, ये जो ये जो बेसिक है, क्योंकि आप हमारा राइट्स अगर वायलेट होता है और वो स्टेट के द्वारा वायलेट होता है, स्टेट के एक्शन के द्वारा वायलेट होता है, तो हम कहाँ जाएंगे?
जी। जी। कोर्ट पे जाएंगे।
कोर्ट कहती है तो कोर्ट ये देखेगी कि ये जो जिससे आपका वायलेशन हुआ आपका राइट, जिस कानून से, क्या वो हमारे संविधान के दायरे में।
क्या वो सही है या गलत है?
So judicial review is one of the basic structure. बिना जुडिशियल रिव्यू के, चाहे आप यूके ले लें, चाहे आप यूएस ले लें, प्रोविजन है जुडिशियल, इवन यूके में भी प्रोविजन है, अनरिटन constitution है, थोड़ा वीक है बट प्रोविजन है, ठीक है। तो आप कोई भी, वही मैं कह रहा हूं, आप कोई भी लिबरल डेमोक्रेटिक, अब हम अफगानिस्तान तो है नहीं कि वहां का पार्लियामेंट कह दिया जो कह दिया, वहां का पार्लियामेंट तो सबसे ज्यादा सुप्रीम है।
जी। जी।
<laughs> तो अब अथॉरिटेरियन रिजीम के जो भी पार्लियामेंट होते हैं वो सबसे पहले पार्लियामेंट को सुप्रीम और सॉवरेन और जितने फेटर्स हैं वो हटाना चाहते हैं। और जो पार्लियामेंट, चूंकि उनको मैंडेट मिला हुआ है in a democracy, of course 50%, 40%, हमारे सिस्टम में तो 40, 31, 40% अगर वोट आ जाता है तो आप गवर्नमेंट फॉर्म कर लेते हैं।
जी जी।
तो एक तरह से मैंडेट मिल जाता है कि आप जो है, बट वो सबका मैंडेट नहीं है, वो सारे लोगों का मैंडेट नहीं है।
जी।
और आप ये कहें कि सॉवरेंटी सिर्फ उन 31% लोगों के पास है और बाकी के पास नहीं है, ये तो बहुत ही गलत बात हो जाएगी।
बाकियों के पास नहीं है, वो गलत होगा। जी जी।
ये तो ये तो ये तो कहीं नहीं हो सकता इस तरीके की अवधारणा। हमारे सारे पॉलिटिकल फिलोसफर्स फेल कर जाएंगे अगर इस तरह की अवधारणा रही कि कि पॉपुलर सॉवरेंटी का मतलब सिर्फ 31% पॉपुलेशन की सॉवरेंटी।
जी। जी।
सो मुझे लगता है कि ये जो बेसिक स्ट्रक्चर की डिबेट है, एक तो ये होनी चाहिए, और दूसरी जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो मैं बार बार कहता हूँ कि ब्रेक्स, हमारे प्रोफेसर उपेंद्र बख्शी ने बड़ा अच्छी एक एक लाइन, बड़ी अच्छी लाइन कही है कि अगर हम ब्रेक इस्तेमाल नहीं करेंगे तो ये जो हमारा इंजन है अमेंडिंग पावर जो है, उनको उसको एक इंजन कहते हैं कि the engine of amending power will run over, will overrun the constitution.
जी। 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 अमेंडिंग, हाँ हाँ। जी।
तो हमें ब्रेक, और ये जो ब्रेक की बात कही गई है वो जुडिशियल रिव्यू है। तो अब इससे ये हमें हमें देखना है कि किस जगह से अकाउंटेबिलिटी आ सकती है, कहाँ से चेक्स एंड बैलेंसेस होगा। पावर को अगर आप बिल्कुल ही विदाउट विदाउट क्योंकि देखिए अकाउंटेबिलिटी जितने भी पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस हैं वो सिर्फ अकाउंटेबिलिटी होल्डर ही नहीं है, वो अकाउंटेबिलिटी होल्डी भी है, जैसे पेयर पे ही पे होते हैं, ठीक है।
जी। हम्म।
तो कंट्रोल और चेक जो है वो कहाँ से आएगी? तो वो तो इंस्टीट्यूशंस हमने डिज़ाइन किए हुए उस तरीके से कि चेक्स एंड बैलेंसेस रहे इस प्रकार से कि इंडिविजुअल्स या ग्रुप्स या कम्युनिटी की राइट्स वायलेट ना हो।
आपने मतलब बहुत ही सूक्ष्म और अच्छे तरीके से आपने समझाया कि बेसिक स्ट्रक्चर हमारे संविधान का क्या है और वो बेसिक स्ट्रक्चर को सेफगार्ड करना क्यों क्यों ज़रूरी है। 50 साल हो गए हैं केशवानंद भारती केस के, मूल केस एक प्रॉपर्टी डिस्प्यूट था जैसे कि, लेकिन अब बात आ गई है और ख़ास तौर से जब भी कोई रेजीम आती है जिसके पास एब्सोल्यूट पावर होती है और एब्सोल्यूट पावर और एक्वायर करने की जिसके एम्बिशंस दिखाई देती हैं, तब इन सब चीज़ों की बात करनी बहुत ज़रूरी हो जाती है।
आखिर में एक जाते जाते एक सवाल, संविधान ये है, अमेंड करने के बाद तो संविधान यही रहेगा। आपने कई बार कहा नया संविधान, ये सरकार या फिर इंदिरा गांधी की सरकार तो यही बोलते थे संविधान तो यही रहेगा, लेकिन उसमें अमेंडमेंट होते जाएँगे। जो आपने उपेंद्र पक्षी की बात बोली कि कि the engine of amending power, तो शिप ऑफ थेसियस की मतलब कहानी आती है कि एक जहाज है जिसके हर पुर्जे को बदलता बदलते गए और अल्टीमेटली जाके वो जहाज क्या वही रहेगा। तो क्या अगर ये पावर पार्लियामेंट के पास आ जाए तो क्या भारतीय संविधान भारतीय रहेगा?
आ, मैं तो इसमें एक बेसिक सवाल पूछना चाहता हूं कि इतनी अगर वो शिप चल रही है
जी।
तो उसकी स्पीड बढ़ानी है, ना कि हमें जो है एफिशिएंसी, सॉरी हाँ एफिशिएंसी बढ़ानी है, ना कि हम उसके हर पार्ट को अलग अलग कर दे या निकाल करके कुछ नए लगा दे जो सूट नहीं कर रहा है, तब तो वो डूब जाएगा।
जी। एफिशिएंसी बढ़ानी है। जी।
तो उसी प्रकार से संविधान जो है हमारा, मुझे नहीं लगता है कि क्यों इतनी हमारी टेंडेंसी है कि हम इतना ज़्यादा हमेशा अमेंड करते हैं।
जी।
पार्लियामेंट आई थिंक उसको जो एग्जिस्टिंग लॉज हैं उस पर ध्यान दे
अमेंड करने से ज़्यादा मतलब यह कि हम जब अमेंड करें तो कोई इसको रिव्यू ना करे, मेरे पास एब्सोल्यूट पावर रहे।
और कोई रिव्यू ना करे। नो, पहली बात तो यह है कि आप इतना अमेंड करना ही क्यों चाहते हैं?
जी।
हर बात में आप अमेंड, 105 आप देखें कितना, कित सौ से ऊपर हो गए, 105 मैं पढ़ रहा था, ये जो 99 था आपका एनजेएसी वाला, हाँ, और कॉलेजियम वाला, और मेरे ख्याल से 104, 100, 105 अमेंडमेंट।
कितने अमेंडमेंट? जी। जी जी।
आप देखिए इतने कम समय में इतने अमेंडमेंट्स हो गए हैं। इसकी आप लिबरल डेमोक्रेटिक सोसाइटीज़ में देख लीजिए किस constitution की इतनी ज़्यादा जो है अमेंडमेंट होती है। तो कहीं ना कहीं अमेंडमेंट के तरफ अगर आपके कि मैं पार्लियामेंट में हूँ, मैं कानून बदलूंगा, मेरा कानून होना चाहिए, मेरी तरह मैं जो सोचता हूँ वही होना चाहिए, तो आई थिंक इससे तो बिल्कुल ही बिल्कुल constitution की धज्जियाँ उड़ जाएंगी।
जी।
और दूसरी बात यह है कि अगर हम constitution में अमेंडमेंट ही लाना चाहते हैं, ठीक है, तो हर वो अमेंडमेंट जो है पार्लियामेंट में एक रॉबस्ट बहस के बाद आनी चाहिए।
जी।
आपने
यहाँ तो यहाँ तो अमेंडमेंट पास होते हैं तीन घंटे में।
आप देख लीजिए, हर आप अमेंडमेंट के प्रोसीजर्स देख लीजिए।
अगर आप अगर आप पिछले कुछ अमेंडमेंट्स को देखें तो आप देखेंगे कोई सिंसियरिटी नहीं है किसी भी किस्म की डिबेट करने की।
बिल्कुल नहीं, आप बहुत सारे अमेंडमेंट ऐसे हुए हैं जो फ्रैक्शन मतलब बिल्कुल ऐसे लाया, चूंकि आपके पास ब्रूट मेजॉरिटी है, आपने लाया कर दिया, आपको पता है कि हमने ये हम लाए, कोई बहस की गुंजाइश नहीं कर देंगे। तो पार्लियामेंट में अगर बहस ना होगी तो फिर कहाँ होगी?
सही बात है, आपने मतलब बहुत सटीक तरीके से पार्लियामेंट में बहस नहीं होगी तो फिर कहाँ होगी। इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much.
पचास साल हो गए हैं केशवानंद भारती केस के। बेसिक स्ट्रक्चर पे बहस होनी बहुत ज़रूरी है। इस साल के आ, के दौरान हमने इस पर थोड़ी बहुत पहल की है इस कार्यक्रम के दौरान। आगे आने वाले महीनों में हम इस केस के बारे में और चर्चा करेंगे ताकि जनता में एक जागरूकता फैले कि constitution सिर्फ नाम का नहीं रहे, बल्कि जो उसका जो मूल जो आधार है, जो बेसिक स्ट्रक्चर है, वो भी बना रहे और पार्लियामेंट के पास कोई हक ना हो उसको बदलने का। नमस्कार।